को गया है बेट जोगा है लेकिन अधिया अधनिया अध्यक्षा जी कि मैं आपका आभार व्यक्त करता हूं जिस धहरिय के साथ आपने सदन का संचालन किया है यह विश्वास प्रस्थाव एक प्रकार से हमारे लोगतंत्र की एक महत्वपूर्ण शक्ति का परिचायक है भले टीडीपी के माध्यम से यह प्रस्थाव आया हो लेकिन उनके साथ जुड़े हुए कुछ माननी या सदस्यों ने प्रस्थाव का समर्शन करते हुए बाते कही है और एक बहुत बड़ा वर्ग है जिसने प्रस्थाव का विरोध करते हुए बात कही है मैं भी आप सबसे आगरे करूंगा कि हम सब इस प्रस्थाव को खारीज करें और हम सब तीस साल के बात देश में करूंगा बहुमत के साथ बनी हुई सरकार को जिजगती से काम किया है उस पर फिर से एक बार विश्वास प्रकट करें कि वैसे मैं समझता हूँ ये अच्छा मुका है कि हमें तो अपनी बात कहने का मुका में नहीं रहा है है लेकिन देश को ये भी चहरा देखने को मिला है कि कैसी नकारात्मक का है कैसा विकास के पति विरोत का भाव है कैसे कैसे नकारात्मक राजनीती ने कुछ लोगों को घेर के रखा हुआ है और उन सब का चहरा निखर करके सज दज करके बाहर आया है कईयों के बन में प्रशना है कि अविस्वास प्रसाग आया क्यों नसंख्या है नसदन में पहुमत है और फिर भी सदन में इस को 48 गंटे रोक दिया जाए चर्चा की जल्दी जरूत नहीं है अगर अविस्वास प्रस्ताव पर जल्दी चर्चा नहीं होगी तो क्या अस्मान फट जाएगा क्या कि भूकम पाई रहा है नजाने अगर चर्चा की तैयारी नहीं थी तालिस गंटे और देर कर दो तो फिर लाएक और इसलिए मैं समझता हूं कि इसको टालने की जो कोशिश हो रही है वो भी इस बात को बताती है कि उनकी क्या कशनाई करें न मांजी न रहबर न मांजी न रहबर न हकमे हवाएं न मांजी न रहबर न हकमे हवाएं है कस्ती भी जर यह कैसा सफर है कभी तो लगता है कि इस सारे जो भाशन में सुनना आता जो बहवार देख रहा था मैं नहीं मांता हूं कि यह कोई अज्ञानवस हुआ है और नहीं यह जूठे आत्मिस्वास के कारण हुआ है यह इसलिए हुआ है कि हंकार इस प्रकार की प्रभुत्ति करने के लिए खींच के ले जा रहा हुआ है मोदी हटां और मैं हरान हूँ आज छुबे तो मैं तो हराम हुआ थुबे भी कि अभी तो चर्चा प्रारम हुई थी मतदान नहीं हुआ था जय पराजय का फैसला नहीं हुआ था फिर भी जिनको यहां पहुचने की उत्सा है उठो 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 कि अब यहां को उठा सकता है ने बिठा सकता है सबासो करोड देश वासी भीडाजते हैं लोग कंत्र में जंतावे भरोज होना चाहिए इतनी जल्दबाए कि क्या है कि अज़िए पर यह हंकारी है जो कहता है कि हम खड़े होंगे प्रजान मंत्री 15 मिनिट तक खड़े नहीं हो पाएंगे कि आदेने तक्ष महोद्या जी मैं खड़ा भी हूँ और चार साल हमने जो काम पिये हैं उस पर अड़ा भी हूँ हमारी सोच उनसे अलग है हमने तो सीखा है सार सार को गही रहे थोथा दे ये उड़ा खर मैं सार ग्रहन करने के लिए काफी कोशिश कर रहा था लेकिन आज मिला नहीं दंके की चोट पर हंकार ये कहलाता है दोहजार उन्नीस में पावर में आने नहीं देंगे जो लोगों में विस्वास नहीं करते और खुद को ही भागे विधाता मानते हैं उनके मूं से इसे शब्द लिखाती है लोग तंत्र में जनता जनारदन भागे विधाता होती हैं लोग तंत्रिक प्रक्रियाओं पर भरोसा होना जरूरी है अगर 2019 में कॉंग्रेस सबसे बड़ा दल बनती है तो मैं बनूंगा प्रधान मंत्री लेकिन दूसरों की धेर सारी ख्वाइश है उनका क्या होगा इस बारे में कंफुजन है अध्यक्य महोद आईगी यह सरकार का फ्लोर पेस्ट नहीं है यह तो कॉंग्रेस क्या अपने तथा कती साथियों का फ्लोर पेस्ट है कि मैं ही प्रधान बनेंगा प्रधान मत्री बनेंगा कि सप्ड़े पर और दर्भी थोड़े महर लगा दें इसके लिए ट्राइल चल रहा है इस प्रस्ताव के बहाने अपने कुनवे को जो जमाने की कोशिश की है कहीं बिखर न जाए इसकी चिंता पड़ी कि एक मोदी को हटाने के लिए जिसके साथ तभी देखने का समद्न नहीं मिलने का समद्न नहीं कि ऐसी धरियों को इखटा करने का प्रयास हो रहा है कि मेरी कॉंग्रेस के साथियों के सलाथ कि जब भी अगियर आपको अपने संभवित साथियों की परिशा लेनी है तो जरूर लीजिए लेकिन कम से कम अविश्वास क्या प्रस्ताव का तो बहाना नहीं बढ़ाईए जितना अविश्वास वो सरकार पर करती हैं कम से कम उतना अविश्वास अपने संभवित साथियों पर तो करिए हम यहां इसलिए हैं कि हमारे पास संखावत हैं हम यहां इसलिए हैं कि अपनी स्वार्थ सिद्धी के लिए देश के मन पर देश्वास के दिये आशिरवाद पर कम से कम अविश्वास न करें अब बीना कुष्ट्री करन किये अब बीना गोट बैंक की राजनीति किये सबका साथ सबका विकास यह मंत्र पर हम काम करते रहें पिछले चार वर्ष में अब आचिए उस वारगर ऑक शेट्र में काम अब अड़ाय इस फ्लीज यह मन अचिए फ्लीज पर देए नुरसे इस सम्हरोट आप अनुराग जी अनुराग जी आपटी जी जी लिए जी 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 जूब आप टुसे मैं हम स्वरीगाने की प्लीज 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 पहले भी मंडे तक्या जी में भी क्या फ्लीज प्लीज प्लीज बड़ल य mixer भी मैं भी विआ आप तो जाहिए मैं देख रही हुना रिक्वेस्ट कर रही हुना आप क्यों कर रही हुना कर रही हुना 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 रही ह क्वाव तो आपको लिसन, और निसन गुएटली। निर्प्ला यह प्रणा प्रणेखा लेगा ला? और झाल प्रतिक खाना के हिले सेप्ट एफड़ जिएगा तररक्ण। रिप्लाय तरहेगा निर्प्लाव को प्रणा आपडेगा ना? प्लीज गो टो यार्ची प्लीज नूँ देख रहे हैं मैं भी समझ रहे हूं बैठिए आप लोग आप तो शांती चाहिए बैठिए रिक और में कुछ नहीं जाएगा यह बात अधर्जम बहुत आई जी एक अधर्जम साथ सब्का विकां इसी मंत्र को लेकर के हम काम करने वाली सरकार जब 18,000 गामों में बिजली पहुंची यह काम पहले भी सरकारे कर सकती थी लेकिन अध्यक्शन हो दया इन 18,000 गामों में 15,000 गामों पुर्वी भारक के और उन 15,000 में भी पांच हजार गामों पूरी तरह नौर्थिस के आप कल पना कर सकते हैं इन इलाकों में कौन रहता है हमारे आदिवासी है हमारे गरीब यही मानुभाव रहते हैं गली थो पीडी थो शोची तो बंची थो जंगलों में जिंदी की खुजारने वाली हैं इनका बहुत बड़ा तपका रहता है लेकिन ये रहते थे क्योंके वोट के गणित में फिक नहीं होता है और उनका इस आबादी पर विश्वास नहीं था उसी के कारण नौर्थ इसको अलग ठलक कर दिया गया हमने सिर्फ इन गामों में बिजली पहुचा यह नहीं अपने कनेक्टिविटी के हर नार्थ पर अदेज गती से काम किया बैंक के दर्वाजे घरीमाने पर इस राश्च वह Epic के नाम पर बैंकों का राश्चय कर्वा लेकिन 맞아 बैंक के दर्वाजेप गरीवां के लिए नहीं पुझिंग्यट नहीं किْ कि जमासिए सरकारे थी इतनने और आज असी हजार करोड रुपिया इन गरीबों ने बचत करके इन जंदन एकाउंट में जवा किये हैं माता और बहनों के लिए उनके सम्मान के लिए आठ करोड सुचा गाए बनाने का काम इस सरकार ने कि पहले की सरकारे भी कर सकते हैं मुझवला योजना से साड़े चार करोड गरी मातों बहनों को आठ दुमा मुक्द जिंद्गी और बहतर स्वाच का काम यह विस्वाच जगाने का काम हमारी सरकार ने किया इसी की चर्चा में खोए हुए थे उनका उनका अभिस्वास के बीच वो जनका को भटका रहे थे एक अंतर राश्चे रिपोर्ट के अनुजार बिते दो वर्षा में पांच करोड देश्वासी वीसां गरीबी से बहार आए बीस करोर करीमों को मात्रन नप्वे पैसे प्रतिदी और एक रुप्य महिने के प्रीमियम पर बीमा का सुरच्छा का वजबी मिला आने वाले दिनों में आईश्वान भारत योजिना के तहर पांच लाख रुप्यों का बिमारी में मदद करने का एस्टॉरंस इस सरकार में करनिया है इनको इन बातों पर भी विश्वात नहीं है हम किसानों की आए दो हजार बाइस तक दो गुना करने की दिशा में एक के बाद एक कदम उपा रहे हैं उस पर भी इनको विश्वात नहीं हम बीच से लेकर के बागार तक संपूरा गवस्ता के अंदर सुधार कर रह हैं सीमलेस वबस्ताइं बना रहे हैं इस पर भी उनका विश्वात नहीं है असी हजार करोड़ रुपे से जादा खर्च करके बर्सों से अटकी हुई नाइन्टीन नाइन सिचा योजराओं को उन पर योजराओं को पूलन करने का काम चल रहा है कुछ योजरा पूलनटा पर पहुच चुकी है कुछ लोकार पर हो चुका है लेकिन इस पर भी इनका विश्वात नहीं है हम लें 15 करोड़ किसानों को सौल हाल कार पहुँचाया आदुनीख घेटी की तरफ किसानों को ले गए लेकिन इस पर भी इनका विश्वात नहीं है व्यूरिया में निम कोटिंग उन्हें झोड़ा करदे छोड़ दिया सेध्र प्रतिशत किय की ना उसका किसानों का काम किया जिसका Täimaan तेश के किसानों को हुआbene यूरिया की जो कमी मैसुस होती थी वो बंद हुई है और इस पर भी इनका विस्वात नहीं है नख में प्रदान मंत्रित फसल भी मायोजना के माध्यम से किसानों को विस्वात दिलाने का काम किया मासर प्रिमियम कम किया लेकिन इंसूरंस का दायरा भी हमने बढ़ाया उधारन के तौर पर दोजार सोला सत्रा में किसानों ने करीड तेरा सो करोड रुपए बीमा के प्रिमियम के रुपए दिया जबकि उन्हें सहायता के रुपए फट पंसो करोड रुपए से जादा की क्लेम राची दी गई यानि किसानों के जितना लिया गया उससे तीन गुदा जादा कल में क्लेम राची उनको हम पहुचा दिये लेकिन इन लोगों को विस्वात नहीं होता LED बल्ब जड़ा ये पताएं तो सही क्या कारण है कि उनके तालखंग में LED बल्ब शाड़े तिन सो चार सो चार सो चार सो रुपए में बिक्ता था आज वो LED बल्ब चालिस पैतालिस रुपए में पहुच गया और सो करोड छोटा अंकरा नहीं है सो करोड है लेडी बल्ब आज बिक्त चुके हैं इतना ही नहीं पांच सो से जादा अर्बन बोडिज में बायालिस बासट लाज से जादा LED बल्ब श्ट्रीट राइट में लच चुके हैं और उसके कारण उन नगरपालिकाओं के खर्च में भी बचत रही है उनके समय में मोबाइल बैरिफेक्टिन कंपनियां दो थी आज मोबाइल फोन बनाने वाली 120 कंपनियां है लेकिन उनका विस्वास काम नहीं कर रहा है युवाओं के स्वरोजगार के लिए पहले पड़े लिखे नवजवानों को सड़ी पकड़ा दिया जाता था वो रोजी रोटी के लिए भड़कता था हमने मुद्रा योज़ा के तहर तेरा क्रोड नवजवानों को लोन देरे का काम किया है इतना ही नहीं वक्त बदल चुका है आज दस हजार से जादा देश को इनोवेटिव इंडिया की तरफ ले जाने का काम कर रहे हैं एक समय था जम्द हम डिजीटल लेंदेन की बात करने लगे तो यहीं सबन में बड़े-बड़े विजवान लोग कहने लगे हमारा देश तो अनुपड है डिजीटल ट्रांजेक्शन कैसे कर सकता है हमार सब्सक्राइब को कम आंते थे उनको जनता ने करारा जवाब दिया अकेले बीमैप और मोबाइल फोन से एक महिने में कि फोर्टी वन थाउजन करोड़ रुप्या का ट्रांजेक्शन यह हमारे देश के नागरी अज कर रहे हैं लेकिन उनका देश की जनता पर विश्वाप नहीं है अनपड है यह नहीं करेंगे बोड़ी करेंगे यही मानशिक्ता का प्रणाम है अध्यक्ष महोद्या जी इस अब दूइंग बिजनेस में 42 अंक में सुधार हुआ इनको उस पर भी शक होने लगा है उन संस्ताओं पर भी अविश्वात करने लगे हैं जोबल कॉम्पिटिटिव इंडेक्स में 31 अंक का सुधार हुआ है उसमेरी उनको शक हो रहा है इनोवेशन इंडेक्स में 24 अंक मे सुधार हुआ है इज अब दूइंग बिजनेस को बढ़ा कर सरकार कॉस्ट अब दूइंग बिजनेस में को कम कर रही है मेकिन इंडिया हो या जीएस्टी इंपर भी इनका विस्वात नहीं है भारत ने अपने साथ ही पूरी दुनिया की एकोनामिक ग्रोथ को मजबुती द सबसे तेजगती से विक्षित होने वाली अर्थववस्ता भारत छठे नंबर की अर्थववस्ता है और ये जयकारा ये जयकारा सरकार में बैठे हुए लोगों का नहीं है सवासो करोण हिंदुस्तानियों के पुर्शार्थ का है इसके लिए तो गवरव करना सीखो लेकिन वो भी गवरव करना नहीं जानते हैं पांच स्रिलियन डॉलर की एकोनमी बनने की दिशा में आज देश तेजगती से आगे बढ़ रहा है हमने काले धन के खिलाब लड़ाई च्छेडी और ये लड़ाई रुकने वाली नहीं है और मैं जानता हूँ इसके कारें कैसे कैसे लोगों को परिशानी हो रही है वो गाव अभी भी उनके भर नहीं रहे हैं ये तो आपके विहवार से में पता चलता है हमने टेक्नोलोजी के उप्योग किया और टेक्नोलोजी के माध्यम से सरकारी खजाने से निकले हुए रुपिये जो कहीं और चल जाते थे उसमें 90,000 करोड रुपे बचाने का काम टेक्नोलोजी के माध्यम से किया है गलत हाथों में जाता है किस प्रकार की ववस्थाओं से चलता था देश भली बाती जाता है गाई लाग से जादा सेल कमपनियां उसको हमने ताने लगा दी और और भी करीब दो लाग सबाव दो लाग कमपनियां आज भी नजर में हैं कभी भी उन पर ताला लगने की संभावना है पड़ी है क्योंकि इसको पनपाया किसे कौन ताकत है थी जो इसको बढ़ावा देती थी और इन ग्लवस्थाओं के माद्यम से अपने खेल खेले जा रहे थे बेनामी संपत्ति का कानूं सदन ने पारिज किया 20 साल तक लॉटिफाई ने किया रहा है क्यों किसको बचाना चाहते थे और हमने आकर कि इस काम को भी किया और मुझे खुशी है अब तक चार साड़े चार हजार करोड रूपे की संपत्ति इस बेनामी संपत्ति के तरह जब तक कर दी गई है देश को विश्वास है दुनिया को विश्वास है दुनिया की सर्वस्रेश्ट सौंस्ताओं को विश्वास है लेकिन जो खुद पर विश्वास नहीं कर सकते वह हम पर विश्वात कैसे कर सकेंगे और इसलिए और यह सब ऐसे नहीं होता है कि इस प्रकार की मानसिक्ता आवारे लोगों के लिए हमारे सात्रों में बहुत अच्छे रंग से कहां गया है और कहां है धारा नईव पतंती धारा नईव पतंती चातक मुखे मेगस्यकिम दूषणम यानि चातक पक्षी के मुँ में बारिस की बुंद सीधे नहीं गिरती तो इसमें बादल का क्या दोश अधच्छा अधच्छ महोदाया कांग्रेश को खुद पर अभिस्वात है यह अभिस्वात से गिरे हुए है अब विश्वात ही उनके पूरी काड़ शैली उनकी सांस्कृतिक जीवन के हिस्सा है उनको विश्वात नहीं स्वच्छ भारक उसमें भी विश्वात नहीं अंत्राष्टी योग दिवास उस पर भी विश्वात नहीं देश के लिजर बेंग उन्पर्भी विश्वात नहीं अरतेबवस्ता के आँकड़े देने वानी संहता है उन पर भी विश्वात नहीं देश के बाहर पासपोर्ट की ताकत क्या बढ़ रही है या पिर आंतराश्च्य मंचों पर देश का गवरवगान कैसे हो रहा है उस पर भी उस प इभी एम पर विस्वाथ नहीं क्यों कि उनको अपने पर विस्वाथ नहीं है और यह अविस्वास क्यों बढ़ गया जब किछ लोग मुठी पर लोग अपना ही विशे अधिकार मान करके जो बेटे थे जब के जनातिकार में परिवर्थिद होने लगा तो जड़ा वहाँ पर बुखार चड़ने लगा परिशानी बढ़ने लगी क्योंकि जब प्रक्रियाओं को प्रभावित करने की परंपरों को बंद किया गया तो उनको परिशानी होना बड़ा स्वाबावित था जब प्रस्त्याचार पर सीधाप प्रहार होने लगा तो उनको परेशानी होनी बहुत स्वाबावी थी जब प्रस्त्याचार की कमाई आपनी बंध हो गई तो उनकी बेचेनी बढ़ गई ये भी साथ है जब कोट कचेरी में उन्हें भी पेश होना पड़ा तो उनको भी जड़ा तकलीफ होने लगी है मैं हरान हो यहां ऐसे विश्यों को स्पर्च किया गया है आजकल शीव भक्ति की बाते हो रही है कि अधी मैं भी मैं भी भगवान शीव को प्रांत ना करता हूं मैं सब्सक्राइब देशवास्बाक करता हूं आपको इतनी शक्ति दें इतनी शक्ति दें किदो हजार चोवीस में फिल से आप अभिस्वास प्रस्तावले आए का है कि मेरी आपको शुप कामना है यहां पर यहां पर डोकलाम की चर्चा की मैं मानता हूं कि जिस विशे की जानकारी नहीं है कभी कभी उस पर बोलने से बात बड़ी उल्टी पर जाते हैं उसमें व्यक्ति का नुक्सान कम है देश का नुक्सान है और इसलिए ऐसे विश्यों पर बोलने से पहले थोड़ा समालना चाहिए हमें एक गटना करम जरा याद रहना चाहिए जब सारा देश सारा तंत्र सारी सरकार एक जूट होकर दोकलाम के विश्यों को लेकर के प्रबृतिक शिल्थी अपनी अपनी जिम्मेवाद्या समाल रही थी तब जाइद डोकलाम की बाते करते हैं वो चीन के राज़ूस के साथ बैठते हैं और बाद में कभी ना तो कभी हाँ जैसे फिल्मी अंदाज में चल रहा था नाटक ये डंग से चलता है कि कोई कहता था मिले कोई कहता था नहीं मिले क्यों थाजूल आ समरता हूं प्रबुटाश है कि उनके बदहर चीनी राजदूत को मिले ही नहीं है इस बीच एक प्रेस्फिक जपती भी आ गई और फिर कॉंग्रेस ने मानने के लिए मजबूर होना पड़ा हां मुलाकात तो हुई थी क्या देश देश के विशो कोई कोई गंभीरता नहीं होती क्या कि हर जगा पर बच्काना हरकत करते रहेंगे क्या यहां पर राफेल विबाद को छेड़ा गया है मैं कलपना नहीं कर सकता हूं को सत्य को इस प्रकार से कुछला जाया सकता है सत्य को इस प्रकार से रोंदा जाता है और बार बार चीख चुट करके देश को गुम्रहा करने का काम है और इन्हीं विश्यों पर देश की सुरक साथ जुड़े हुए विश्यों पर ही इस प्रकार से खेल खेले जापते हैं यह देश कभी माफ नहीं करें यह कितना दुख़द है कि सदन में लगाएगे और उप पर दोनों देश को बयान जारी करना पड़ा है मैं समयता हूं और दोनों देश को खंडन कर रहा पड़े है क्या इसी बचकाना हरकत हम करते रहेंगे क्या को जिम्मेबारी है कि जो लोग इतने साल्थ सत्ता में रहे हैं कि बिना को सबूत बचिलता चितरों चिलाते रहो सत्य का गलाग फटने की कोशिश के देश की जंता भली भाती जानती है और हर बार जंता ने आपको जबाब दिया है और अब सुधरने का मोका है सुधरने की कोशिश करें हाण देरा राजरीते की एस्जच अश्टर देश सित्मे नहीं है और मैं इस सदं के awards से देख्षप होदाय जी मैं में देश वाश्यों को विश्वाद दिलाना चाहता हूं देश वाश्यों को आस्वस्त करना चाहता हूं कि यह समझोता दो देशों के बीच हुआ है यह कोई व्यापारी प्राटियों के साथ नहीं हुआ है दो जिम्मेवार सरकारों के बीच में हुआ है और पूरी पार दर्सिता के साथ हुआ है और मेरी प्रार्था भी है कि रास्तिय सुरक्षा के मुद्दे पर इतने संवेजन से मुद्दे पर यह बचकाना बयानों से बचा जाए यह मेरा आग्रा है और नामदार के आंग्राइए मैं प्रात्राहिकर सकता हूँ है क्योंकि हमने देखा है एक ऐसी मन प्रर्वति है इस के देश के सेनाधेक्ष को किस भाषा प्रवोख किया घया कैक often love the ab plutus के लिए इस प्रकार की भाषा का प्रोग किया जाए जाए है है हो आज भी हिंदुस्तान के हर सिपाई जो सीमा पर होगा जो निम्रत होगा आज उसको इतनी गहरी चोट पहुँची होगी जिसकी सदन में बैट करके हम कल पना नहीं कर सकती हैं जो देश के लिए मर्मिट्टे के लिए निकले हैं जो देश की भलाई के लिए ठांद करते हैं उस सेना के जबानों की पराक्रम को उन पराक्रमा को स्विकारने का आपको सामर्त नहीं होगा लेकिन आप सर्जीकल स्ट्राइब को जुम्ला स्ट्राइब बोले यह देश कभी वहब नहीं करेगा आपको गालिया देनी हो तो मोदी मौजूद है आपकी सारी गालिया सुनने के लिए तयार हैं लेकिन देश के जवान जो मर मिटने के लिए निकले हैं उनको गालिया देना बंती है सर्जीकल स्ट्राइक को जुमाइब इस प्रकार से सेना को पानित करने का काम नेरंतर चलता है मानिय तक मैं हो दया पीड़ी दरपीड़ी चला आ रहा यह अविश्वास एक कॉंग्रेस की फित्रत है कॉंग्रेस ने बेश में अस्तिर्त फ्राने के लिए अभिष्वास प्रस्ताव की सभीधानी की व्यश्ता का दुरॉप्योग कि अ अगा हमने अखमार में पढ़ा कि अभिष्वास प्रस्ताव की श्विकृति के तुरंत बाहर बयां दिया गया कौन कहता है हमारे पास नंबर नहीं है यह हंकार देखिए मैं इस सदन को याद कराना चाहता हूं 1999 राष्ट बती भवन के सामने खड़े हो करके दावा किया गया था हमारे पास तो 272 की संख्या है और हमारे साथ और भी जुड़ने वाले हैं 272 272 पुरे देश में और अटल जी की सरकार को सिर्फ एक वोट से गिरा दिया लेकिन खुज जो 272 का दावा किया था वो खोखला निकला और तेरा महिनों में देश को चुनाव के अंदर जाना पड़ा हूं कि चुनाव थोपे गए देश पर मान्या देख्ष महोद्या आज फिर एक स्थीर जना देश उसको अस्थीर करने के लिए खेल खेले जा रहे है राजनीतिक अस्थिरता के द्वारा अपनी स्वार्थ सिद्धी करना एक कॉंग्रेस की फित्रत रही है 1979 में किसान नेता माटी के लाव चौधरी चरंसीजी को पहले समर्थन का ब्रम दिया और फिर वापिस ले लिया एक किसान एक कामगार का इससे बड़ा अपमान क्या हो सकता है चंद्र सेखर जी का भी उसी तरह अपनान मोडे सोप्रेंडी बही था पहले सयोग की रसी फैंको और फिर दोके से उसे वापिस ठीचो यही खेल चलता रहा यही फर्मूला 1997 में फिर अपनाया गया पहले देव गोडा जी को पहले आदरिया देव गोडा जी को अपमारित किया गया और फिर इंद्र कुमार गुल्जराल जी की बारी आई क्या देव गोडा जी हो क्या मुलायम सिंह यादव हो कौन भूल सकता है कांग्रेस ने लोगों के साथ क्या किया जमीन से उठे अपने स्रम के लोगों के रुदे में जगा बनाने वालों के जन्नेता के रुपे उफरे हुए कि उन्होंने उन नेताओं को उन दलों को कांग्रेस ने चला है और बार बार देश को अस्थिरता में धकालने का पाप किया है कैसे कॉंग्रेस ने अपनी सरकार बचाने के लिए दो दो बार विश्वास को खरीदने का प्रयास किया वोड के बढ़ ले नोट ये खेल कौन नहीं जानता है आज यहां एक बार ओद नहीं गई यहां पूछा गया कि प्रधान मंत्री अपनी आँख में मेरी आग भी नहीं डाल सकते मानिय अद्यक्ष्बहुद आया सई हम कौन होते हैं जो आपकी आँख में आँख डाल सके तो गरीब मां का बेटा पिछडी जाती में पाइदा हुआ गाउं से आया है आप तो नामजार है नामजार हम तो कामजार है आपकी आँख में आँख डालने की हिम्मत हमारी नहीं है यह हम हम ही दाल सकते अजिति हास गवाह है अडिक जमेहर जाख को वाहा है सुपास चंद्र भूज ने कभी आखमें आख डालने की कोशिथ की उन्हें के साथ क्या किया गया है उन्होंने आख में आख डालने की कोशिश की क्या किया गया जैप्रकाद नारायन गवाह है उन्होंने आख में आख डालने की कोशिश की उनसे साथ क्या किया गया चोगरी चनंसी उन्होंने आख में आख डालने की कोशिश की उनके साथ क्या किया सरदार भलब भाई पटेल ने आख में आख डालने की कोशिज की उनके साथ क्या किया गया अरे इतना ही नहीं हमारे चरद पभार जी ने आख में आख डालने की कोशिज की थी उनके साथ बही क्या किया गया oraz अंख में आग और से यह अंख में आग डालने की कोशिच करनेबों को कैसे अपमानित किया जाता कैसे उनको ठोकर मार के निकाला जाता है एक परिवार का इतिहाज इस देश में जान नहीं है और हम तो कामदार है बला हम नामदार से आँख में आख कैसे पाइज आज आज आखों की बात करने वालों की आखों की हरकतों ने आज पीवी पे पुरा देश देख रहा है कैसे आख खोली जा रही है कैसे वंद्द की जा रही है यह आखों का खेल माने देश महुदाय जी लेकिन आख में आख डूल करके आज सत्य को कुछला गया है बार बार कुछला गया है सत्य को बार बार रोंदा गया यहां कहा गया कॉंग्रेस ही थी जीएश्टी में पेट्रोलियम को क्यों नहीं लाए है मैं जरा पूछना चाहता हूं अपने परिवार के इतिहास के बाहर भी को तो कॉंग्रेस का इतिहास है अपने परिवार के बाहर कॉंग्रेस सरकारों का इतियास है अरे जब इतना तो ध्यान रखो जब यूपी सरकार थी तब पैट्रोलियमों को बहार रखने का जिस्टी के बाहर रखने का निर्णाय आपकी सरकार ने किया आपको यह भी मालूम नहीं है आज यहां यह भी कहा गया आपका आपका विशा लेने वाला हूं मैं आपकी बात जैद्व जी आपकी बात लेने वाला हूं आपके बार लेने वाला आप तब इशाय आएगा अने जना बारी बारी से आने दो किसी को छोड़ने वाला नहीं आप चिंता मत की नहीं हर किसी का सम्मान करूए आप चिंता मत की आज आज यहां यहां यह भी बात कहीं कहीं कि आप चोकीदार नहीं भागीदार है मानिये दिजमोदया मैं गर्व के साथ कहना चाहता हूँ हम चोकीदार भी हैं हम भागीदार भी हैं लेकिन हम आपकी तरह सोदागर नहीं हैं ठेकेदार नहीं नहीं हम सोदागर हैं नहीं ठेकेदार हैं हम भागीदार हैं देश के गरीबों के दुख के भागीदार हैं हम देश के खिसानों की पिया के भागईदार हैं हम भागईदार है देश बांटना यह हमारी भागिदारी जिम्मवारी है हम निभाएंगे हम ठेकेदार नहीं है हम सौधागर नहीं है हम चौकिदार भी है हम भागिदार भी है हमें गर्व है इस बार कॉंग्रेस का यह की मंत्र है कॉंग्रेस का एक ही मंत्र है या तो हम रहेंगे और अगर हम नहीं हुए तो फिर देश में अस्तिरता रहेगी अफ्वाओं का सामराज रहेगा यह पूरा कालखन देख लीजिए बहां भी गुक्तव होगी बैटें उनसे बहां बैटे हुए भी परिशानिया से कोई बाकी नहीं है सब के साथ क्या हुए सबको मालूम है अफ्वाएं उड़ाई जाती है जूट फ़लाएं जाता है अप अप्रचार किया जाता है आज के यूग में देश में अफ्वाएं फ़लाने के लिए प्रोटेक्नोलोजी भी अवेलेबल है और आरक्षन खत्म हो जाएगा दलीतों पर अत्याँ चाहां रोकने वाला कानून खत्मत क्या रगया है देश को हिंसा की आग में जोकने के शडियंत रहो अध्यक्ष महोदया जी ये ये लोग राजनीति दलीतों पीडीतों सोसीतों बंचीतों गरीबों को इमोशनल बैकमेलिंग करके राजनीती करते रह कामकार हो किसान हो उनके दुखों की चिंता के विरा समच्चा हो के समाधान के रास्ते खोजने के बजाए चुनाव जीतने के सौटकट डूनने का प्यास हुआ है देश में और उसी का कारण है कि देश का एक बहुत बड़ा तबका सशिक्त का सशक्तिकमर से बंचित रह ग आज बाबा साब के गीद गाने लगे हैं तारा 356 का बार बार रुपियों के उदूरुपियों करने वाले हमें लोग तंत्र के पॉइंट पढ़ाने की बाते करते हैं जो सरकार जो मुख्यमंत्री पसंद नहीं आता था उसको हटाना असीरता पादा करना यह खेल देश नहीं छोड़ा गया है और इसी दित्ति का प्रणाम 1980 1991 1998 1999 देश को समय से पहले चुनाओं के अंदर गसीटा गया चुनाओं में जाना पड़ा एक परिवार के सपनों अकांचाओं के सामने जो भी आया उसके साथ यही वरताव किया गया है चाहे देश को लोगतंत्र को ही दाओं पर क्यों न लगाना पड़े स्वाबाविक है जीन की ये मास दिक्ता पड़ी हो जीन के अंदर इतना हंकार भड़ा हो हम लोगों को कैसे स्विकार कर सकते हैं हमारा यहां बैटरां उनको कैसे गवारा हो सकता है यह हम बली बाती समझते हैं और इसलिए हमको ना पसंद करना बहुत स्वाबाविक है कि माने देश महोदा है कि कॉंग्रेस पार्टी जमीन से कट चुकी है ऑर वो तो डुबे हैं लेकिन उनके जाने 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 वाले भी हम तो डुबे संव तुम भी ढूगे तिसका भी यहीं यालोने वाला लेकिन भाई अर्थ और अनर्थ में हमेशा उल्जे हुए अपने आपको बहुत बड़ा विद्वान मानने वाले और विद्वता का जिनको अहंकार है अर्थ और अनर्थ में हमेशा उल्जे हुए एक व्यक्तिनी जो बात पताई थी उन्हें के शब्दों को मैं कोड करना चाहता हूं कॉंग्रेस पार्टी अलग-अलग राज्यों में क्यों और कैसे कमजोर हो गई कॉंग्रेस पार्टी अलग-अलग राज्यों में क्यों और कैसे कमजोर हो गई मैं एक ऐसे राज्य से आता हूं जहां इस पार्टी का प्रभुत्व समाप्त हो गया है क्यों कॉंग्रेस इस बात को समझ नहीं पाई कि सत्ता अब उच्च वर्ग साधन संपन वर्गों से गाउ देहात के लोगों इंटर्मिडियेट कास्ट और यहां तक की ऐसी जातियों को कथित सोशल ओर्डर में सबसे नीचे हैं गरीब बेरोजगार जिनके पास संपती नहीं जिनकी कोई आमदी नहीं जिनकी आवाज आज तक सुनी नहीं गई उन तक पहुची है जैसे जैसे पावर नीचे की तरफ चलती गई जैसा की लोगतंतर में होना चाहिए वैसे वैसे अनेक राज्यों में कॉंग्रेस का प्रभाव खत्म होता गया यह इन्टू इन्वेटर कोटेबल कोट है और यह हैं ग्यारा अप्रेल 1997 का और देव गोड़ा जी की सरकार का जब विश्वास प्रस्थाव चल नहां था उस समय अर्थ और अनर्थ में उज्ज़ हुए आपके विद्वान महारती सिमान चिदंबरम जी का यह वाक्य है कुछ विद्वान लोगों की बाते महांत्राय समझ नहीं आई होगी अठाना साल पहले अटन विहारी वाजपाई जी की सरकार ने तीन राज्यों का गठन किया उत्राखन जारखन 36 गठन कोई खीचा ताम नहीं न कोई जगड़ा मिल बैठ करके जो जहां से निकले उनके साथ बैठ करके रास्ते निकाले और तीनों राज्यों बहुत तेजी से शांती से प्रगति कर रहे हैं और देश के विकास लाब पाने के लिए आंद्र के लोगों को विस्वास में लिए बिना राज से भागत दर्वाजों को बंद करके जोर और जुम के बीच हाउस औरर में नहीं था तो भी आपने आंद्र और तिलंगना का विभाजन किया और ये बात सही है जैजेल जी ने बताया ये बात सही है कि उस समय मैंने ये कहा था उस समय मैंने कहा था तेलू को हमारी मां है उस समय मैंने कहा था तेलू को हमारी मां है तेलू को का स्प्रीट को तूटने रही देना चाहिए उन्होंने बच्चे को बचा लिया मां को मार दिया है हम सब का दाईत है कि तेलू को स्प्रीट को ब मानता हूं लेकिन 2014 में और आपको क्या हल हुआ आपको लगता था एक जाएगा तो जाएगा लेकिन दूसरा मिल जाएगा लेकिन जतना जनता इतनी समझदार थी न ये भी मिला न वो भी मिला और आप पीछे ये मुसीब़े छोड़के चले गाए और आपके लिए नया नहीं है आपने भारत पाकिस्तान का विभाजन किया आज भी मुसीब़त जेल रहे हैं आपने इनका भी विभाजन ऐसे किया है उनको विस्वाद दिलाया होता तो शायद ये मुसीब़त ना आती लेकिन कुछ नही साल बटवारे को लेकर के तनाव रहता था जगड़े होते दे गवर्णर को बैठना परता था हो मिनिस्ट्र को बैठना परता है कि मुझे बैठना परता था और उस समय टीडीपी की पूरी ताकत तेलंगणा के खिलाब लगाए रखी उसी में लड़ते रहे हम उनको शाहित क करते रहे हैं समानने की कोशिश करिए और कियारेस ने एक मैचुरिटी दिखाई चीज़ों को अपने आप विकास में लग गए उधर क्या हाल हुआ आप जानते हैं 177 द्धनों का विवाध आज भी चल रहा है बटमारा ऐसा कि आप लोगों ने 177 द्धनों का विवाध आज भी चल रहा है कि एंडिये की सरकार ने सुनिश्चित किया कि आंद्र प्रदेश और तलंगड़ा के विकास में कोई कमी नहीं आएगी और हम पूरी तरह उसमें कमिटेड और हमने जो कदम उठाएं मुझे कुछ मीडिया रिपोर्ट याद है कुछ मीडिया रिपोर्ट में जयाद आ रही है कि कि इसी सदन के एक मानिय सदस्य हैंat उन्होंने बन दिया दिदिली के उन्होंने ब्यान दिया था रिपिस्पेश्चल केटेगरी स्टेटस से कहीं ज्यादा A कि यहीं लोगों ने दिया विट्टा आयोग की सिफारिस को फिर से दोराना चाहता हूं इस शिफारिस के तहट आयोग ने स्पेशल और जंदरल केटिगरी राज्जो में बेग को समाप्त कर दिया, आयोग ने एक नई केटिगरी नॉर्ठिश्टन को और कि इस प्रक्रिया में आयोग ने इस बात का भी ध्रान रखा कि अन्य राज्यों को आर्थिक नुक्षान नहों एंडिये सरकार आंद्र प्रदेश के लोगों की आशा आप अकांजाओं का सम्मान करती है अब पुरा सुनिया आपके काम की बात आ रहे हैं एंडिये सरकार हैं लेकिन साथ ही साथ हमें ये भी ध्यान रखना होगा कि सरकार 14 वी भी तायोग द्वारा दी गई सिपारों से बंदी हुई है इसलिए आंद्र प्रदेश राज्य के लिए एक नया स्पेशल असिस्टन्स पैकेज बनाया गया जिससे राज्य को उतनी वित्तियत सहायता म मिलें जितनी उसे स्पेशल केटेगरी स्टेटस मिलने से प्राप्त होती है इस निर्णय को इस निर्णय को आठ सितंबर 2016 को लागू किया गया चार नवेंबर 2016 को आंद्र प्रदेश के मुख्यमंत्री ने स्वायमिस पैकेज को स्विकार करते हुए बित्त मंत्री का धन्यवाद किया एंडिये सरकार आंद्र प्रदेश री आर्गिनाइज़ेशन एक्ट और स्पेश्चल असिस्टन पैकेज में की हुए हार कमिट्मेंट को पूरा करना चाहती थी लेकिन टीडीपी ने अपनी विफलताओं को च्छिपाने के लिए यूटन किया और मांजिये दिखम हो जाजी टीडीपी ने जब एंडिये छोड़ना का ताय किया तो मैंने चंद्रबाबू से फोन किया था यह जानकारी आपके काम की जानकारी है टीडीपी टीडीपी एंडिये से निकले चंद्रबाबू से मेरी फोन पर बात हुई है और मैंने चंद्रबाबू से कहां का कि बाबू आप वायसर की जाग में फस रहे हो और मैंने कहां आप पहां किस परधा में आप आप किसी हालत में आप पतने पाओगे यह मैंने उनको इस दिन कहाँ और मैं देख रहा हूगो जगड़ा उनका महां का है उपयोग सदन का किया जा रहा है आंधर प्रदेश की जनता भी इस गणगोर अवसरवादीता को देख रही हैं चुनाम नदिकाते गए प्रतंसा आलोचना में बदल गई कोई भी विशेज इंसेंटिव या पैकेज देते हैं तो उसका प्रभाव दूसरे खेत्रों पर भी इसी सदन में आप भी जड़ा सुन लिजिए इसी सदन में तीन साल पहले सिमान विरप्पा मोयली जी ने कहा था और मैं आज इस सदन के माध्यम से आंद्रे के लोगों को विश्वाद दिलाना चाहिए और मैं आज इस सदन के माध्यम से आंद्रे के लोगों को विश्वाद दिलाना चाहता हूँ मैं आंद्रे की जनता को विश्वाद दिलाना चाहता हूँ चाहने का काम हो जाहे किसानों की भलाई का काम हो हूँ केंद्रत सरकार एंडय की सरकार आंद्र की जनता के कलियान के काम में कोई पीछे नहीं रहेगी उनक Favor कर सकते हैं हम करते रहेंगे आंद्रता प्हों उसी महद देश का बला हो है हमारी सोच है इसा नो हमค़ला कोई अशर नहीं छोड़ेंगे हमारा प्रयास हमारा काम करने का तरीका समस्याओं को सुल जाने का वन रैंक वन पेंशन कौन थे जिनों ने इतने दस्टों तक उसको लटका है रखा था जी अस्टी का विशाएं इतने वर्षों तक कि इसने लटका कर रखा था और आज यहां बताया गया कि गुजरात के मुख्यमंत्री ने रोका था मैं इस सदन को जानकारी देना चाहता उस समय के जो करता धरता थे उनको भी मालूम है मेरी मुख्यमंत्री के नाते चूछिया भी मौजूद है मैंने उस समय भारत सरकार को कहा था कि जीएस्टी में राज्जों के जो कंसन है इसको एड्रेस किये विला आज जीएस्टी को आगे नहीं बढ़ा पाएं आप राज्जों ने जो जिन्यन पुद्दे उठाये हैं राज्जों के बैठ करके उसका समाधान किये लेकिन इनका हंकार इतना था कि वे राज्जों की एक बात सुन्डे को प्यार नहीं थे और उसी का कारण था और ये भी मैं आज रहत से खोलता हूं कि बीजेपी के सिवाए अन्य दलों के मुख्यमंत्री भी कॉंग्रेस के भी मुख्यमंत्री मुझे मिलते थे मिटिंगों में वो कहते हैं हम तो बोल नहीं पाएंगे मोदी जी आप बोलिए हमारे राज्ज का भी कुछ बला हो जाएगा और मैंने आवाज उठाई थी और में प्रदान मंत्री बना तो मेरा मुख्यमंत्री का अनुभव काम आया और मुख्यमंत्री के कारान सभी राज्जों के कंसंट को एड्रेस करना तैय किया सभी राज्जों को ऑन बौर्ड लाने में सबन हुए और तब जाकर कि जीएस्टी हुआ है अगर आपका हंकार नहो को समझा होता तो जीयस्टी पांक साल पहले आ जाता लेकिन आपका काम का तरीका लटकाने का रहा है काले धन पर सुप्रीम कौट्ड एसाइटी बनाने ने कहा था कौन लटका करके बैठा था यह आप लोगों ने रटका था बेनाभी पर संपती कानौन किसले लटका करके सब्सक्राइब की लागट देड़ सो प्रफिस्थ करने का एट्यासिक नेने लिया गए इरोका था किसने अरे आपके पास तो यह रिपोर्ट दोजार चैसे पड़ी और आप दोजार चौदा तक सरकार में थे आठ शाल तक आपको रिपोर्ट याद नहीं आई हमने ने ने किया था हम किसानों को एमस्पी डेड़ गुना करके देंगे हमने किया और जब यूपिया सरकार 2007 में रास्ते कुरुषिंटी का एलान किया तो उसमें प्रचास प्रतिशत वाली बात को खा गये उसको गायब कर दिया गया इसके आगे भी साथ साल कॉंड्रेस की सरकार रही लेकिन एमस्पी सिर्फ बाते करते रहे और जनता को किसानों को चूठा विश्वात देते रहे मैं आज एक और बात कोई बताना चाहता हूँ देश के लिए ये जानकारी बहुत महत्पून है जिनको सुनना नहीं है उनके कामे आने वाली नहीं लेकिन देश के लिए जरुरी है माम 2014 माहि तब कई लोगों ने हमको कहा ता कि एकोनामी पर वाइप पेपर लाया जाए इक्ओनामी पर भाइपपर लाया जा है ले हमारे मन में भी था वाइप पर लाएंगे लेकिन जब हम बैठे और शुरू में सारी जानकर्या पाने लगे एक के बाद ऐसी जानकर्याई हम चौक गए हम चौक गए क्या आर्थ व्यवस्ता की क्या स्थिति पैदा करके रहे थी और इसलिए मैं अच एन पीए की कहानी सुनाना चाहता हूं क्या परिस्ति पैदा की यह कहानी की शुरॉत हुई 2008 में और 2009 में चुनाओ था कॉंग्रेस को लगने लगा था कि अब एक साल बचा है जितनी बैंक के खाली कर सकते हों करो एक बार जब आज़त लग गई तो फिर बैंक को का अंडर ग्राउंड लूट कि दो हजार नौ के बाद दो हजार चौजार तक चलता रहा है जब तब स्कॉंग्रेस सप्ता में थी तब तक यह बैंक को को लूटने का खेल चलता रहा है एक आकड़ा इस सदन के लोगों को भी चोका देगा आजादी के साथ साल बाद मानिये देख्षा जी आजादी के साथ साल कि में साथ साल में हमारे देश की बैंकों ने लोन के रुपे जो राची दी थी वो अठारा लाग करोड थी साथ साल में अठारा लाग करोड लेकिन कि दोजार आठ से दोजार सोजाओ छेस साल में यह राची अठारा लाग से बावन लाग करोड हो गई शाट साल में अठाना लाग शेस साल में बावन लाग पहुचाई और ये छेस साल में साट साल में जो हुआ था उसको डबल कर दिया और ये कैसे हुआ दुनिया में इंटरनेट बैंकिंग को बहुत देर से आया लेकिन कांग्रेस ऐसे बुद्धिमान लोग है कांग्रेस के लोग ऐसे बुद्धिमान है कि दुनिया में इंटरनेट बैंकिंग आने से पहले बारत में फॉन बेंकिंग शुरूआ ये टेलिफॉन बेंकिंग शुरूआ और टेलिफॉन बेंकिंग का एक कमाल था कि 6 साल में 18 लाज से 52 लाज अपने चहेते लोगों को फजाना लुटा दिया गया बेंक को चाए अगर देलिफॉन लोन देंगा समया उसके लिए दूसरी लँगों देदोग्यात जमाक करने लिए के नहीं लोन लोन देके चलो यही कुछ चख्रच चलता गया और देश और furnace टेश की बैंक बैक विशाल जण्जाल बज गई यह एक तरह से वारत की बैंकिंग वबस्ता के लिए एक लेंड माइन की तरह बिछाया गया हमने पूरी पार्दर सिता के जान शुरू किस एक इसके लिए मेकेनिजम बन शुरू किया हम इसमें हमने इतना बारिकी से गए के एंपिये का जंजाल गहराता गया निरंतर गहराता गया एंपिये बढ़ने का एक और कारण यूपिये सरकार ने कुछ ऐसे दिने लिए जिसके कारण देश में कैपिटल गूर्ज में इंपोर्ट में बेतहासा बुद्धी हुई आपको ये जान करके हरानी होगी कि कैपिटल गूर्ज का इंपोर्ट कस्टम ड्यूटि को कम करके इतना ज़्यादा बढ़ाया गया कि हमारे कच्चे तेल के आया के समतुल्य हो गया इन सारे इंपोर्ट के फाइनांसिंग बैंकों के लोन के जड़िये की गई देश में कैपिटल गूर्ज के उत्पादन पर इसका प्रतिकुल प्रभाव पड़ा बैंकों की लेंडिंग के बिना प्रोजेक्ट एसस्पेंड के बिना क्लियरंस के लिए नहीं गई यहां तक क बहुत सारे प्रोजेक्ट में तो इक्वीटी के बडले भी लोन ही बैंकों ने दिया अब एक तरफ तो इन कैपिटल गूर्ज के आयार और प्रोजेक्ट के निर्मान में कस्टम ड्यूटी या सरकार के टेक्ट में कमी की गई वहीं दूसरी तरफ सरकारी क्लियरंस देने के लिए कुछ नए टेक्स लाग बनाये गए जो टेक्स सरकार के खाते में नहीं जाते थे इस टेक्ट के कारण सारे प्रोजेक्ट क्लियरंस में देरी हुई बैंकों के लोन फसे रहे और एंपिए बढ़ता रहा आज भी पुस्के मित्र जब बार बार एंपिए की स्थिती प तो सरकार को बाते हो करके देश की जंता के सामने कुछ सदन इस सदन के माध्यम से कुछ तत्त फिर से रखने की जरूत पड़ी है एक तरफ तो हमारी सरकार ने बैंकों को बुक्स में इन सभी एंपिएज की इमानदारी के साथ दिखाने का निरना लिया वहीं दूसी तरफ हमने बैंक में सुधार के लिए बहुत सारे नितिकत निरने लिए जो देश की अरति बवस्ता को आने वाले वर्सों में मदद पहुचाएंगे पतास करोड रुपिये से जादा सारे एंपिए अकाउंट की समिच्छा की गई है इन में विल्फुल डिफॉल्टर्स और फ्रोड की संभावना का आकलन किया जा रहा बैंकों में स्ट्रेस्ट एसेट्स के मैनेंग्मेंट के लिए एक नई विवस्ता तयार की गई है कि दो लाग दस जार करोड रुपिये से जादा की राची बैंकों के रीकेप्रिलाइशन के लिए दी जा रही है हमारी सरकार ने इंसॉल्वन्सी और बैंक्रप्सी कोड बनाए है इसके द्वारा तो प्लाइंट डिफॉल्टर्स जो कि कुल एंपिए के 25 प्रतिज़त के ब इन बारा बड़े केस में लगबग तीन लाग करोड रुपे की राची फसी हुई है शिर्फ एक साल में इन मेंसे तीन बड़े मामलों में हमारी सरकार ने लगबग 55 प्रतिशत की रिकवरी पाई है वही अगर कुल बारा बड़े मामलों की बात करें तो उनमें से लगबग 45 प्रतिशत की रिकवरी की जा चुकी है ऐसे ही लोगों के लिए कल ही लोग सभाने फुजिटिव एकॉनोमिक अफेंडर बील पास किया है बैंक का करद नच चुकाने वालों के लिए अब देश के क पर नियंत्रन लगने में भी मदद मिलेगी अगर 2014 में एंडियस सरकार में बनती जिस तौर तरीके से कौंगिरस सरकार चला रही थी अगर बही व्यवस्ता चलती रहती तो आज देश बहुत बड़े संक्ट में गुजरुता होगा मैं इस सदन के माध्यम से देश को यह पताना चाहता हूं कि पहले की सरकार देश पर स्पेश्चल फॉरेंड करेंसी नॉन रसिडेंट डिपोजिट याने एप सी एन आर के लगबाद 32 बिलियन डॉलर 32 बिलियन डॉलर का कर्द छोड़ करके गई थी इस कर्द को भी आज भारत ने पुरी तरह वापस कर चुकी है यह काम हमने कर दिया कि बिश्वें कि अजिए कि मानने तेक नहीं हो जाए देश में ग्राम स्वराज बियां इसको आगे बढ़ाने के लिए मात्मा गांती के सपनों को साकार करने के लिए हमने 15 अगस्तक 65,000 गाउं के सभी के पास बैंक खाता हो गैस कनेक्शन हो हर घर में बिजली हो सभी का तिका करन हुआ हो सभी को विवा का सुरक्षा कवच मिला हो और हर घर में लेडी बल हो यह गाम उन 115 जिलों में हैं जिनको गलत नितियों ने पिछड़े पन का अब इस्वाद दिया और हमने उनको आकांग्षा का नया अब इस्वाद दिया न्यू इंडिया की व्यवस्ताएं स्मार्ट भी है सेंसिटिव भी है स्कूलों में लेब के ठिकाने नहीं थे हमने अटल तिंकरिंग लेब स्कील इंडिया खेलों इंडिया अभ्यानों से प्रतिवादी पैचान और सम्मान बढ़ा दिया महिलाओं के लिए जीवन के हर्पड़ाओं को धान में रखने हुए योजनाय बढ़ाए गई और मैं आज गर्वा के साथ कहना चाहता हूं केविनेट कमिटी ओन सिकूरिटी में पहली बार देश में दो महिलाएं बैठती हैं और दो महिला मंत्री नेने में भागिदार होती हैं महिलाओं को फाइटर फ्राइट पाइलेट के तौड़ पर इंड़क किया गया है तीन तलाग जेल रही मुस्लिम पहनों के साथ सरकार मजबूती के साथ खड़ी है एक जिलों में बेटियों के जन्मे में बड़ोत्री बेटियों पर अथ्याचार करने वालों के लिए हासी तकता प्रावधान लोगतांत्री की ववस्ता में हिंसा और अथ्याचार को इजाज़त नहीं दी जा सकती है ऐसी गट्लाओं में किसी एग भारतियताबी निदान मुलिशाओं दूख़द तकी मूलबावना के खिलाप है जहां भी ऐसी घिंट्लाओं हो रही है वहां पर राज सर्कार कारवाय कर रही कर रही है आज इस सदन के माद्म से राज सरकारों को फिर से आगरे करूंगा जो भी ऐसी हिंसा करें उसके खिलाब सक्त कारवाई की जाए देश को 21 सभी के देश के सपनों को पूरा कर रहा है भारत माला से हाइवे का जाल पुरा देश में बिशाये जा रहा है सागर माला से पोर्ट डेवलप्मेंट और पोर्ट लेड डेवलप्मेंट उसको बड़ावा दिया जा रहा है तायर टू टायर थ्री सिटी में हवाई कनेक्टिविटी पर काम तेजी से आगे बढ़ रहा है देश के सहरों में मेट्रों का व्यापक विस्तार हो इस पर काम चल करने के लिए तेज गति से काम हुआ है देश इसका साक्षी है गाउं से लेकर के बड़े शोरों तक करीब और मध्यमबर के जीवन में बड़े बड़लाव ला रही है पहलों की सरकारों के मुकाबले हमारे सरकार की गति कहीं ज्यादा तेज है जाए सरकों का निर्मान हो र करने की हो नए सिक्षा समस्तान हो आयाइटी आयम हो मेडिकल सीटों के संख्या में बुद्धी हो कर्मचारी वही है विरोक्रसी वही है फाइलों का तोर तरीका वही है लेकिन उसके बड़िद भी यह पॉलिटिकल वील है जिसके कारण देश के सामर्थ में नई उर्जा भ रोजगार को लेकर के इस देश में रोजगार को लेकर के बहुत सारे प्रम फ्यलाए जाने और फिर एक बार सक्ष्य को कुचलने का प्रयास आधार ही लबाते कोई जानकारी नहीं ऐसे गब गोले चलाना अच्छा होगा अगर उसमें थोड़ा बारी का इसे जान देते तो देश के नौजवानों को निराज करकर के राजनीती करने का पाप नहीं करते हैं सरकार ने सिस्टेम में उप्लब्द रोजगार से संबन दी अलग अलग आँख्णों को देश के समख्ष हर महिने प्रस्तुत करने का निर्णे किया संगेटी छेक्र यानि फॉर्मल सेक्टर में रोजगार में वृद्धी को मापने का एक तरीका है एमप्लोई प्रविडेंट फंड यानि एपी एप में कमचारियों का आउसरा सितंबर 2017 से लेकर मई 2018 इन नौ महिनों में लगबग 45 लाख नए नेट सब्सक्राइबर एपी एप से जुड़े हैं इन में से 77 परसेंट 28 वर्थ से कम उमर के हैं फॉर्मल सिस्ट्रिम में न्यू पैंशन स्कीम यानि एपी एपिछले नौ महने में पांच लाख 68 हजार से ज्यादा लोग बुड़े हैं इस तरह एपी एप और एंट पैस के दो आकड़ों को मिला कर ही पिछले नौ महनों में फॉर्मल सेक्टर में पचास लाख से जादा लोग रोजगार में जुड़े हैं यह संख्या पूरे वर्ष के लिए सत्तर लाख से भी जादा होगी इन सत्तर लाख कर्मियों ने कि यह साइसी के आकड़ों को सम्मिलित नहीं किया गया है क्योंकि इन में अभी आदाल लिंकी का काम चल रहा है इसके अतिरिक देश में कितनी ही प्रोफेशनल बॉडिज हैं जिन में यूवा प्रोफेशनल डिग्री लेकर अपने आपको रजिस्टर करते हैं और अपना का हुदारण के तौर पर डॉक्तर्स, अंजिणियर्स, आर्किटेट्स, लॉयर्स, चार्टर्डडेशंस, एक स्वतंत्रा इंडिपेंड एंस्टिटू टे सर्व्य किया है और इंडिपेंड इस्चि़ूट का स्टैड़ी कह रहा है उन्होंने जु आखड़े रखे हैं, उन का कहना है 2016 सपरा में लगबक 17,000 नए चार्टर एकाउंटन सिस्टेम में जुड़े हैं इन में से पांच हजार से ज्यादा लोगों ने नई कंपनियां शुरू की हैं अगर एक चार्टर एकाउंटन समता में बीस लोगों को रोजगार मिलता है को इन संश्काउं में एक लाच से जादा लाख लोगों को रोजगार में लागजा से पॉस्डेट confess लाक्टर डेंटल सरजनला आउस्ट डॉक्टर हमारे देश में असी हजार से ज्यादा पॉस्ट ग्रेजुएट डॉक्टर डेंटल सर्जन और आउस्टे डॉक्टर सिक्षित होकर के पती वर्ष कॉलेज से निकलते हैं इनमें से अगर साथ प्रतिशक भी खुद की प्रैक्टिस करें तो प्रती डॉक् रोजगार के उसर मिनेंगे और यह संख्या दो लाग चालीस हजार होगी लॉयर दोजार सप्रामें लगबर असी हजार अंदर ग्रेजुएट और प्रोस्ट ग्रेजुएट लॉयर बने इनमें से अगर साथ प्रतिशत लोगों ने अपनी प्रैक्टिस शुरू की होगी औ अपने दो तिन लोगों को रोजगार दिया होगा तो लगबर दो लाग लोगों को रोजगार उन वकीलों के माध्यम से मिला है इन तीन प्रफेशन में ही 2017 में 6 लाग से जादा लोगों को रोजगार के आउसर मिले हैं अब अगर इन्फार्मल सेक्टर की बात करें तो ट्रांस्पोर्ट सेक्टर में काफी लोगों को रोजगार मिलता है कि पिछले वर्स को ट्रांस्पोर्ट सेक्टर में साथ लाग साथ हजार कॉमर्सियल गाड़ियों की विक्री हुई साथ लाग साथ हजार कॉमर्शल गाडियां अगर इस में से 25 प्रतिसेद गाडियां विक्तिरी पुरानी गाडियों को बदलने में ने माने तो पांच लाग सप्त हजार गाडियां सामान डूलाई के लिए सड़क पर उत्री और नहीं उत्री ऐसी एक गाड़ी पर दो लोगों को भी एकर रोजगार मिलता है तो रोजगार पाने वालों की संख्या 11,40,000 होती है उसी तरह अगर हम पैसेंजर गाड़ियों की बिक्री को देखे तो यह संख्या 25,40,000 की थी इन मैंसे अगर 20 प्रतिशत गाड़ियां पूरानी गाड़ियों को बदलने की मानी जाए तो लगबत 20 लाख नई गाड़ियां सर्कों पर उत्री इन नई गाड़ियों में अगर केवल 25 प्रतिशत गाड़ियां भी ऐसी मानी जाए जो एक ड्राइवर को रोजगार देती हैं तो वह पांच लाख से जादा लोगों को रोजगार में देगा उसी तरह से पिछले साल हमारे हां दो लाख 55,000 आटो की भिक्री हुई है इन मैंसे दस प्रतिशत की भिक्री अगर पुरानी ओटो बदलने की मानी जाए तो लगबत दो लाख 30,000 नए आटो पिछले वर्ष सणक पर उत्रे हैं क्योंकि आटो दो सिक पे चलते हैं तो दो आटो से तीन लोगों को रोजगार मिलता है ऐसे में तिन लाख 40,000 लोगों को नए आटो के जरी रोजगार मिलता है अकेले ट्रांस्पर्ट सेक्टर को इन तीन वहानों से पिछले एक वर्ष में 20 लाख लोगों को नए अवसर मिले हैं इपी एफ, एन पी एस, प्रोफेशनल कांस्पर्ट सेक्टर की अगर हम जोड़ करके देखें एक करोर से ज्यादा लोगों को अकेले पिछले वर्ष रोजगार मिला है और यह एक इंडिपेंडेंटेंट संस्ता का सर्वे कह रहा है मैं उसे इंडिपेंडेंट इंस्टिटुट को कोड कर रहा हूं, यह सरकारी आखडे मैं नहीं बोल रहा हूं और इसलिए मेरा आग्रा है कि कृपा करके बिना तक फोगों, सत्य को कुछलने का प्रयास न किया जाए कि देश को गुम्रा करने का प्रयास लगिया जाएं आदेश एक अहम पड़ा उपर है आने वाले पांच वर्ष सवा सो करोड हिंदुस्तानियों के जिसमें 85 प्रतिशत हमारे नौजवान देश की नियत्ताय करने वाले हैं नौजवान देश की नई आशा अतांचाओं का आधार बनेगा जहां संभावना अवस्वरोग श्थिरता इसका अनंत विस्वास होगा जहां समाच के किसी भी बर्ग किसी भी खेत्र के पती कोई अविस्वास नहीं होगा कोई बेड़बाव नहीं होगा इस महत्तपुन समय में बदलते हुए बाइस्विफ परिजेश में हम सभी को साफ मिलकर के चलने की आवश्यक्ता है अद्धिक्षि महोदया जी जिन लोगों इस चर्चा में भाग लिया मैं उनका भार व्यक्ता करता हूँ मैं फिर एक बार आंद्रा की जंता के कल्यान के लिए एंडिये की सरकार कोई कमी नहीं रहेगी हिंदुस्तान के हंदुस्तान में विकास की राह पर चलने वाले हर किसी के लिए जी जान से काम करने का ब्रुप लेकर के हम आए हैं अब मैं फिर अग्मार इन सभी महानुपाव को दो हजार चौबीस में अभी सबस्ताव लाने का निमंत्रन देकर के मेरी बात को समावत करता हूं और इस अभी सबस्तावत को पुरी तरह खारीच करने के लिए इस सरम को आगर्या करता हूँ आपने मुझे समय दिया मैं यहां लोगाने एके साथ एको जए द्दिरते टार पतल रेकिशनानी उसिए्टिटर सेव केशीय है यह विल दोगाने ऑपतल ने हमाड़ा से रएक। वेडियो इू केश्टर ने बीचटर पतल सेवत। you okay three cases you want to reply you will get two three minutes but they will have to go to them see the other way they will not get the time if they want if we If they want to, no, they will have to go to their seats. Not like this. I will not allow it like this. You don't want to say anything. Let them go to their seats then only you can. I want at least half an hour.